एक RTI से ये बात सामने आए कि भारतिय सीना रिटाइरमेंट के बाद वफादार पुत्तों को गोली माच देती है। इसके पीछे कई कारण हैं जिसें जानकर आप हैरान हो जाओगे। आप लोगों में से बहुत ही कम लोगों को ये मालूम होगा कि भारतिय सीना में रिटाइरमेंट के बाद वफादार पुत्तों को भी गोली माच दी जाती है। जी हाँ दोस्तों ये बात पून सच है कि वफादार कुट्टों को रिटाइरमेंट के बाद भारतिय सेना गोली मार कर मौत के घाड उतार देती है इसके पीछे जो बड़ी वज़ा है वो हम आप लोगों को बताएंगे जानवर भी वफादार होते हैं और जानवरों में वफादारी के मामले में कुट्टे का नंबर सबसे पहले आता है क्योंकि कुट्टा इंसान को हर मुसीबत के समय में बचाता है और इंसान के लिए सबसे वफादार साबित होता है भारतिय सेना में भी कुत्तों की वभादारी की भूमिका रहती है कुत्तों को भारतिय सेना के लिए special training दी जाती है और ये training लिए वे कुत्तिहर हाल में भारतिय सेना को समर्पित रहते हैं अपना अहम रोल अदा करते हैं भारतिय सेना के ये कुत्तिहर मुसीबत में भारतिय सेना का साथ देखते हैं लेकिन फिर भी भारतिय सेना रिचायरमेंट के बाद इन वफादार कुत्तों को बड़े सम्मान के साथ रिचायर करके गोली मार कर मौत के घाड उतार देती हैं ये सुनकर आपको बड़ा अजीब सलगा होगा लेकिन इसके पीछे बहुत बड़ी कारण है एक व्यक्ति ने RGI डाल कर आर्मी से ये सवाल किया कि आफिर क्यों इन वफादार कुट्टों को रिटारमेंट के बार मांच दिया जाता है तो आर्मी ने इसका बहुत बड़ा कारण स क्योर्टी रिजिन सेकिर्टी रियासिंस को बताया आर्मी का कहना है कि रिटारमेंट के बार ये कुट्टे किसी ऐसे व्यक्ति को ना मिल जाएं जिससे देश को नुकसान हो क्यूंकि इन ट्रेनिंग लिए हुए कुट्टों को भारती आर्मी के हर एक गुपत स्थान का पत केमपस और कई गुप जानकारिया होती है अगर इने आप लोगों को सौप दिया जाए तो सिक्योर्टी के लिए बहुत बड़ा खत्रा हो सकता है भारतीय सेना ने ये भी कहा कि यदि इन पुट्टों को रिटारमेंट के बाद एनिमल वेल्ट खेयर सोसाइटी को दे दिया कि इन पुट्टों को मारा नाजाए